साथियों नमस्कार। CG school portal में अगर आप एक से अधिक नॉमिनी रखना चाहते हैं तो उसे कैसे आपको नॉमिनी विवरण वाले ऑप्शन में फिलअप करना है उसको मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहां पर नाम लिख लेना है जिसको भी आप रखना चाहते हैं। तो मैं यहां पर सबसे पहले नाम लिख देता हूं। नाम लिखने के बाद दोस्तों हम उनका जन्म तिथि सर्च करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार चौबीस लिखा हुआ है थर्सडे के ऊपर, उसको आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको सन चूज़ कर लेना है। सन चूज़ करने के बाद आपको माह में जाना है और सीधे डेट को सेलेक्ट कर लेना है। जब आप डेट और सभी चीज़ें सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर सेट बटन है, उसको आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद एक बार यह रिफ्रेश होकर पुनः वहीं पे आ जाता है। ये देखिए आ गया है। अब दोस्तों आपको संबंध वाले ऑप्शन में जाकर इससे क्या संबंध है उसे आपको फिलअप करना है। तो मैं यहाँ पर फिलअप कर देता हूँ। प्राथमिकता का क्रम, यहाँ पर देखिए तीन क्रम दिख रहे हैं, अर्थात आप तीन नॉमिनी रख सकते हैं। ध्यान रखेंगे पहला नंबर में जो नॉमिनी रहेगा वो फिफ्टी परसेंट का अधिकारी होगा और बाकी दो और तीन वाले पच्चीस परसेंट। तो मैं यहाँ पर एक नंबर चूज कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों ऐड पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यह रिफ्रेश होकर इस प्रकार से ये देखिए यहाँ पर एक सूची तैयार हो गई है जिसमें नाम, जन्म तिथि, आयु, संबंध और प्राथमिकता नजर आ रहा है। अब हमें पुनः दूसरे नॉमिनी को ऐड करना है। तो नॉमिनी ऐड करने के लिए हमें फिर नाम, जन्म तिथि फिलअप करना है। तो मैं यहाँ से फिलअप कर देता हूँ। जैसे ही आप जन्म तिथि डालेंगे वह फिर रिफ्रेश होकर आ जाता है। अब यहाँ पर संबंध, तो यहाँ से संबंध का चयन कर लेंगे। उसके बाद प्राथमिकता, तो यहाँ से दो नंबर। उसके बाद दोस्तों पुनः ऐड बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही फिर रिफ्रेश होकर आ जाता है और यहाँ पर देखिए दो लोगों का नाम यहाँ पर इस सूची में आ गया है और प्राथमिकता को देखिए एक, दो। इसी प्रकार हम तीसरे व्यक्ति को भी नॉमिनी में रखना चाहते हैं तो उसका नाम, जन्मतिथि फिलअप करते हैं। ये देखिए दोस्तों रिफ्रेश होकर आ गया। अब हम यहाँ से संबंध चयन कर लेते हैं, पुत्र, और प्राथमिकता में तीन नंबर। अब पुनः हम इस ऐड बटन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद तीनों का जो नाम है इस प्रकार इस सूची में आना चाहिए। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। कई लोग तीसरे नंबर पर जैसे ही यहाँ पर नाम लिखते हैं और सबमिट करेंगे तो तीसरे नंबर का नाम वहाँ पर आने की संभावना नहीं है। अब दोस्तों ये तीनों का चयन करने के बाद आपको वेरीफाई करना है। तो नीचे जाएंगे और यहाँ से सेव एज ड्राफ्ट पहले कर लेना है और फाइनल सबमिट। उसके बाद ओ टी पी प्राप्त करें पर क्लिक करना है और जैसे ही ओ टी पी आएगा फिर ओ टी पी को वेरीफाई कर देना है। तो दोस्तों इसी प्रकार आप नॉमिनी एक से अधिक ऐड करना चाहते हैं तो इस वीडियो की हेल्प ले सकते हैं। धन्यवाद।